नमस्कार किसान भाइयों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की सोलहवीं किस्त को लेकर बड़ी अपडेट। जी हाँ साथियों, कब आएगी PM kisan samman nidhi yojana की सोलहवीं किस्त, कब तक किसानों को करवानी होगी अपनी ई के वाई सी कंप्लीट, इसको लेकर इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के नोटिफिकेशन को ऑन करने के साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यह साथियों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंद्रह नवंबर को पंद्रहवीं किस्त जारी की गई थी और ये झारखंड के दौरे के दौरान माननीय श्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आठ करोड़ से अधिक किसानों लाभार्थियों को अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए से अधिक की लिस्ट के अंतर्गत जिन किसानों का नाम था उनको ये राशि ट्रांसफ़र की गई थी। अब हम बात करें तो किसानों को ई के वाई सी के लिए पूरी तरीके से यहाँ पे अपडेट आ चुकी है कि किसानों को नए साल में ई के वाई सी करवानी होगी। बिना ई के वाई सी के अब प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की सोलह किस्त नहीं मिलेगी। आप पीएम किसान की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपनी ई के वाई सी जो है आधार कार्ड से कंप्लीट कर सकते हैं। बात करें सोलहवीं किस्त कब आएगी, किसानों का जो लंबे समय से चल रहा इंतजार है वो जल्दी समाप्त होगा। फरवरी से लेकर मार्च के बीच में ये सोलहवीं किस्त कभी भी जारी होने की पूरी पूरी संभावना बताई जा रही है। संभावना यही है कि छब्बीस जनवरी के बाद कभी भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की जो अगली किस्त है यानी कि जो सोलहवीं किस्त है वो जारी हो सकती है। सोलहवीं किस्त से पहले किसानों को नए साल में अब ई के वाई सी करवाना बहुत ही ज़रूरी है। आप अपने घर बैठे मोबाइल फ़ोन से या अपने नज़दीकी ऑनलाइन दुकान पर जाकर आप अपनी ई के वाई सी कंप्लीट करवा सकते हैं। जैसे ही सोलह किस्त को लेकर ऑथेंटिफिकेशन जानकारी आएगी, सबसे पहले आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर जानकारी देखने को मिलेगी। इसके लिए अभी Phle Dekho Phle Sikho यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सबसे सटीक और पुख्ता सबूतों के साथ नोटिफिकेशन पाने के लिए पास में बेल घंटे के निशान को दबा के नोटिफिकेशन को ऑन करें। और जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और आपको अभी तक जो पंद्रह किस्तें यानी कुल तीस हज़ार रुपये मिले हैं, इनमें से कितनी किस्तें प्रोवाइड हो पाई है कमेंट बॉक्स में जरूर अपनी राय शेयर करें। मिलेंगे साथियों जल्दी अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, राम राम।